Hello student, welcome to my YouTube channel excellent success group. तो स्टूडेंट आज हम डिस्कस करेंगे क्लास टेन में चैप्टर फिफ्टीन probability के important question. Question number fifty eight हमें दे रखा है, box contain hundred red card, two hundred yellow card and fifty blue card. If a card is drawn at random from a box, उस बॉक्स में से कार्ड निकाला जाता है, then the find the probability that it will be a blue card. निकाला गया कार्ड कौन सा होगा? ब्लू होगा। probability बतानी है। Not a yellow card, पीला रंग का कार्ड नहीं होगा, इसकी probability. Neither yellow nor blue, ना तो येलो होना चाहिए ना ब्लू होना चाहिए, उसकी probability बतानी है। तो probability निकालने के लिए सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि इसमें टोटल पॉसिबल आउटकम मेरे क्या बनते हैं। टोटल पॉसिबल आउटकम का मतलब है टोटल जितने भी नंबर दे रखे हैं क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मैं लिखता हूँ टोटल पॉसिबल आउटकम। ठीक है, तो टोटल पॉसिबल आउटकम बनाने के लिए मेरे को दे रखा है यहाँ पे हंड्रेड रेड कार्ड है मेरे, प्लस टू हंड्रेड मेरे yellow card है, ठीक, और फिफ्टी मेरे blue card हैं। तो कुल मिला के मेरे कितने बने कार्ड? तीन सौ, साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ मेरे कार्ड निकल के आते हैं, जिसमें रेड, येलो एंड ब्लू हैं। फिर जिसकी probability पूछी है वो मेरा हो जाएगा फेवरेबल आउटकम। तो यहाँ मेरे से probability पूछी गई है blue card की। ठीक है, तो मेरे पास blue card कितने हैं? blue card है मेरे पास टोटल फिफ्टी। अब इसकी probability बतानी है, तो मेरा फेवरेबल जो आउटकम होगा वो कितना होगा? फिफ्टी, और टोटल आउटकम कितना होगा? Three fifty. Zero से जीरो मेरा कैंसिल आउट हुआ, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, तो मेरी probability कितनी हो जाएगी? वन बाई सेवन हो जाएगी। ठीक है, सेकंड केस इवेंट टू बोला है not yellow card, यानी कि yellow card नहीं होना चाहिए, not yellow card. अगर वो येलो नहीं होगा तो कौन सा होगा? या तो रेड होगा या ब्लू होगा। तो मेरे रेड कितने हैं? हंड्रेड, ब्लू कितने मेरे? फिफ्टी, टोटल कितना हुआ? One fifty. तो मेरे फेवरेबल आउटकम क्या बनेगा? फेवरेबल बनेगा मेरा वन फिफ्टी, और टोटल कार्ड कितने हो जाएंगे मेरे? Three fifty. Zero से जीरो मेरा कैंसिल आउट हुआ, दोनों में फाइव का डिवाइड जा रहा है, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, तो मेरी probability हुई थ्री बाई सेवन। तीसरा बोला neither yellow nor blue, neither yellow nor blue card, ना तो वो येलो होगा ना ब्लू होगा। चलो येलो मना कर दिया, येलो मत लो, ब्लू मना कर दिया, ब्लू मत लो। तो अगर येलो और ब्लू नहीं होगा तो कौन सा कार्ड होंगे? वो रेड कार्ड होंगे। रेड कार्ड कितने मेरे? हंड्रेड, तो इसकी probability निकालने का, तो यानी कि फेवरेबल आउटकम मेरा कितना हुआ? हंड्रेड, एंड टोटल पॉसिबिलिटीज़ कितनी है? Three fifty. Zero से जीरो कट गया, अब दोनों में फाइव का डिवाइड जा रहा है, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, मेरा आंसर कितना हो गया? टू बाई सेवन। ठीक है, और इसी के साथ मेरा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट यहाँ पे कंप्लीट होता है। तो अब हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन। तो पहले मैं उसे नोट कर लेता हूँ।
तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन मैंने यहाँ पे नोट कर दिया। बोला गया card is a drawn from a well shuffled deck of fifty two card, यानी बावन पत्तों की ताश की गड्डी है जिसमें से कार्ड निकाला गया है। probability बताओ king of red colour, लाल रंग का राजा होने की probability, face card होने की, queen of diamond, diamond की क्वीन होने की probability बताओ। अगर ताश के क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आते हैं तो उसके लिए आप इस चार्ट को देख सकते हो। इसमें मैंने पूरे कार्ड को एक्सप्लेन किया गया है। टोटल हमारे बावन कार्ड होते हैं जिनको दो कैटेगरी में बांटा जाता है, ब्लैक एंड रेड में छब्बीस ब्लैक छब्बीस रेड। ब्लैक की फिर दो कैटेगरी बांटी जाती है, पहला क्लब होता है जिसमें तेरह कार्ड होते हैं, स्पेड जिसमें तेरह कार्ड होते हैं, डायमंड डायमंड में तेरह कार्ड, हार्ट में भी तेरह कार्ड होते हैं, जिसमें मेरे हर टाइप के तीन face card होते हैं जिनमें पिक्चर बनी होती है, यानी king queen jack, king queen jack, similarly similarly इनमें भी ये होता है, तीन इसके तीन इसके तीन इसके तीन इसके। टोटल face card होते हैं ट्वेल्व। और बाकी जो नीचे होती है ये काउंटिंग होती है, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, सिमिलरली इनमें भी यही सीन होता है, ठीक है। तो कुल मिला के छब्बीस ब्लैक छब्बीस रेड, फिर उसकी दो category club spade diamond and, फिर रेड की दो कैटेगरी डायमंड एंड हार्ट, ये होती है, ठीक है। अब क्वेश्चन हम इसके बिहाफ पे करेंगे तो सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे टोटल पॉसिबल आउटकम या फिर टोटल कार्ड, एक ही बात है, ठीक है। टोटल पॉसिबल आउटकम मेरे देखो जो भी कार्ड निकालूंगा बावन कार्ड में से कोई एक कार्ड होगा। अब इवेंट वन क्या बोला गया है, a king of red colour, लाल रंग का राजा होना चाहिए। तो देखो रेड कलर के कार्ड में हमारे ये रहे, एक ये रहा एक ये रहा, टोटल कितने हुए दो। अब मुझे इसकी probability बतानी है, ठीक है। रेड कलर के कितने हैं दो, ये तो हुआ मेरा फेवरेबल आउटकम। टोटल आउटकम कितना है फिफ्टी टू, दोनों में डिवाइड जा रहा है टू का, टू वन जा टू, ट्वेंटी सिक्स टू जा fifty two. Second event two बोला है a face card. Face card मैंने आपको बताया वो कार्ड होते हैं जिसमें पिक्चर बनी होती है, तो पिक्चर इसमें तीनों में होती है, इन तीनों में, इन तीनों में, इन तीनों में, यानी चार किंग चार क्वीन और चार जैक, टोटल हुए बारह कार्ड, ठीक है। अब इसकी probability बताते हैं। तो मेरा फेवरेबल आउटकम कितना हुआ ट्वेल्व, टोटल कितना हुआ फिफ्टी टू, दोनों में डिवाइड जा रहा फोर का, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर वन ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, probability होगी मेरी थ्री बाई थर्टीन, ठीक है। थर्ड इवेंट बोला है क्वीन ऑफ डायमंड, ठीक है, the queen of diamond, यानी डायमंड की क्वीन होनी चाहिए। डायमंड कौन सा मेरा ये वाला, इसमें क्वीन कितनी, सिर्फ एक ही तो क्वीन है, डायमंड की एक है। अब इसकी मुझे probability बतानी है, तो मेरा फेवरेबल आउटकम कितना हुआ वन, और टोटल आउटकम कितने मेरे फिफ्टी टू, तो इसकी जो probability बनेगी वो कितनी बनेगी वन अपॉन में फिफ्टी टू, ठीक है। और इसी के साथ मेरा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन यहाँ पे कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, bye bye, thank you.